हम लोग बार करेंगे यह तुछा हमारी दिनचरिया के बारे में बट इन दिनचरिया में आज सभी सामिल हो चुके हैं और चाहे न चाहे उन बीमारियों से हमको लड़ना पड़ रहा है तो इन बीमारियों से बचले के लिए हमको सजेशन देते हैं आपको क्या आप फॉलो कर पी लेगते हैं आपको 126 नगार की विमारियों से अपने हाट के लिए अपने हेल्थ के लिए आप लोग तहल के आए क्योंकि यह जो हिर्दय होता है हमारा जो दिल होता है yes or no yes 24 hours धड़कता रहता है yes or no yes बिचारा हमेसा चलता रहता है क्या आप अपने हिर्दय के लिए 10 क अपने हिर्दय के लिए अपने ओर्गन्स के लिए आप लोग बिल्कुल डाला कीजिए मॉर्निंग इनिंग बॉक्या कीजिए जिससे हमारा घल क्यों है ठीक रहेगा और खानपन जो हम सामिल करते हैं उन सारी चीजों को हमें परिवर्तल करना पड़ेगा फास्वोर्ट ज बहुत सारी चीज़ा होते हैं जिसको हम लोग घर में बना सकते हैं यस अनम? प्रोटीन वीटामिन जो हमारे हैल्टिक लिए जो हमारे सरी के लिए जैसे कि प्रूट्स होता है पुराने समय में जो भी हम सूचर चीजे खाते थे आज भी हम घर बहुत फाइदे मंद होता है तो उस चीज़ को हम लोग सेवान न करके हम लोग आर्टिफिशल चीजों को खाना स्टार कर दिया है जिससे की हमारा है दिन बदिन डाउन होते जा रहा है तो हमारे संस्था इसका सॉलूसर ले करके आई है क्योंकि उन खान पान उन दिन जर्या से तो अब बच नहीं सकते क्योंकि उसके गुलाम हो चुके है यह सरी रादी हो चुका है जब तक मोबाइल नी पगड़ेगा तब तक जिन लगी चलने नी वाली है इसने मांचिकता बना दिया जब तक कूलर में एसी में नी वैठेगा तो गर्मी के मारे बिचारा मढ़ जाते हैं है कि नी किसानों को जो कितने रूप में कड़ी रूप में भी मेहनद कर जाए उनका इसी के ज़रत दी हो तुनका स्वास्ति कितना अच्छा रहते हैं तो इन सारी चीजों से हम बच रही सकते हैं और यदि बचना है तो कहीं ने कहीं हमको आईरवेट के इस्तमाल करना पड़ेगा और वो आईरवेट जो 50,000 साल पहले हमारे भारत देश में सुरुवात से जब हम पैदा हुए तब से वो आईरवेट चला आ रहा है राजा महराजाओं के काल में भी आईरवेट के इस्तमाल किया जाता था याद कीजिए वो समय कोई डॉक्टर नहीं होते थे उस समय कोई म और वह लो आज हम सब भूल चुके हैं, यहां। हमारे कर देश हैं पहलत प्रप्रोत करते हैं, अके हम प्रोड़ेट के लिए ऐसाल नाढ़ हमारे मिसन है कर दिए एड में used to used to be my reader by दूंक्ण अहां जरूरी नहीद होगी एडुके हम अपड़ेगा रोके खाएंगे तो भी क्योंकि हमये इतना फराब हो जुका गोई एंथीबाइटिक दवा भी इमारे सवीर में का नहीं कर रही है तो देखिए आईवेल में हमारे पास seven category के product है किन्हें category है ? seven category है सबसे पहला category होता है then hair care, then beauty care, oral care, food supplement, home care and seven product है अपना agriculture के product क्या है ? agriculture के बारे में हम लग चटचा करेंगे तो एक इंसान का जो शरीर होता है उसके सर के बाल से लेकरके पैर के नाठ्वों तक जो भी समस्थ्याएं होती है जो भी बिमार्यां होती है like that पथरी है बवसीर है अर्ट्राइटिस है लकवायँ, वीपी है, सुगर है, लीवर प्रॉब्लम, किर्णी प्रॉब्लम, गैस की समस्या, इन सारी समस्याओं के लिए अपने पास अवलेबल है वेलनेस प्रोड़क्ट जिसका सेवर करके आप स्वास्त है, मैं जानती हूँ, लेकिन भविस से में बीमार नहीं पड़ेंगे, यदि इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है, यहां पर ऐसे बहुत सारी चीज बहुत सारे लिक्विट प्रॉड़क्ट हैं, जिसको आप लोग सेवन करके अपने हैल्थ को ठीक कर सते हैं, क्योंकि लिक्विट हमारे सरीज में बहुत फास्त काम गड़ता है, यहां हमारे सेल से तक जा करके बीमारी की जड़ को खतम करता है, मैं गारेंटी रहती हो किसी को पत्री होगा, उठा के स्टों डॉड़क दे देना, उस इंसान को दुबारा जिंदगी में पत्री नहीं होगी, तो यहां का पाईलो डॉड़क इस्तमाल करते हैं, तो अपर जिंदगी मे दुबारा बवसी जैसी समस्या भी नहीं होगी, तो यह बीमारी आप जानते हो, और जितना आपकी नजर में आता है, जिसके दे सकते हो, नेक्स हम लोग बात करेंगे, हैर क्यार प्रॉड़क बालों की सुरक्षा के लिए, क्योंकि इस्तरी हो चाहे पुरुस हो, यह सर नो सबको बालों की चाहत होती है, यह सानो, कोई अपने पास खाली ले करके चलना नहीं चाहता, सबको अपनी सुरक्षा के लिए, दो मुहे बाल जो ज़ड रहे हैं, पक रहे हैं, या बहुत ज़्यादा प्राब्लम सारी हैं उनके सीर में, तो उनको ठीक करने के लिए, अपन देंटल क्रीम है, या सबनो, बट इस बारे में बताना चाहूंगी, यह न सिर्फ दंत्मंजन है, बलकि यह बहुत सारा काम करती हैं, हमारे सरीर के लिए, यह हमारे दातों को मजबूती प्रदान करता है, मसूडों को सड़ने गलने से बचाता है, यदि दात में जंजना हा या कोई प्रॉब्लम आ रही है, या ब्लीडिंग वह रही है, या फिर पाइरिया की समस्या है, तो एक मात रही है, प्रोड़क्ट आपको काम करेगा, यदि आपके दात निकलवाने के लिए डॉक्टर बोल दिया है, मैं लिख के दे दूंगी आपको, एक हटा में आपका दाथ इतना बैस हो जाएगा कि आपको डॉक्टर के पास आपके गरता है, कि इसको आप खा भी सकते हो, क्या कर सकते हो, आप मैड़र मोल रही है, पेस्ट को कौन पियेगा, यह सानो, कृम को कौन खाता है, लेकिन खा सकते हैं, बिकाज इसमें फ्लॉराइट की मातरा नहीं जो कि मार्केट में जो प्रड़ेक्ट अपरे पास पेस्ट होते हैं जिसकी वज़े से हम उसको खा नहीं सकते ना निगल नहीं सकते तो यह प्लॉराइट प्री होता है जो हमारे पेट यानि डाइजेसन के लिए बहुत बड़ी आकाम करता है ठीक है यदि आपको उल्टी हो हो रही है दस्त है यह पहुंच अधा फेट दर्द है आप इतना सा निकाल करके बुर्गुने पाने में गोल करके पिलीजिए यदि लगातार बार बार उसको दौण भी हो रहा है ना है ना तो मैं बताना चाहूंगी दो बार में उसका दस्त ठीक हो चांग है तो आप उस सब्सक्राइब करता है इसके साथ सिर्दर्द या कफ और आपको तो भी इसको अपलाई कर सकते हैं ठीक है आप यह सारे प्रॉब्लम्स के लिए यह काम आता है जल यह कड़ें तब भी लगा सकते हैं यदि बच्चे लोगों को क्रीवी का प्रॉब्लम होता है तो सब्सक्राइब करेंगे जिसका इस्तमाल करके मैं आपको 100% करूंगी कि यदि आप इसको लगातार यूज करते रहेंगे आपके चेरे में इतनी ग्लोइंस आएगी कि आपको पाला जाने किया हुआ शकता नहीं है ना नेक्स अब बात करेंगे फूर सप्लिमेंट के बारे म हम यसानलों लेकिन यह हम इनका इसतमाल पहले सि हि करें तो मेरे ख्यासी कोई भी भी क्योंकि संतलाइन ही तो है by आयरन का संतलाइन होगिया पानी का संतलाइन होगा चिश्य सारीन को कई चाहार क idag जैसे कि बेरी डॉग है तर्पी डॉग है यह सारे प्रोड़क्त हैं जिसका इस्तमाल करती है आप अपने सरीर में जो प्रोटीन विटामिन मिर्लों की जो कमी हो जाती है उसको आप लोग पूरा कर सकते हैं लेक्स आम लोग बात करेंगे यह देखिए जिंसिंग कि मार्केट का जिमका प्रोड़क्त इस्तमाल नहीं कि छिएगा क्योंकि वहाँ का इस्तमाल करने के बाद अपका सरी जब आप उसको छोड़ोगी त आप पूरा एक्टम लूस हो जाता है यहां था हरवल क्या हमारा मसल स्टेंग आंक जो प्रोड़क्त है जिसकों इस्तमा बाहर जो मार्गर का चाय पीत्या भूख नहीं लगती है यह हरवल चाय है इससे हमको जबरदस्त भूख लगती है गयर्श की समस्या कभी नहीं होती है पेट से सिस्टम यानि यह हर बीमारी के ज़र पेट से होता है यह समनो तो यह ज़िए आप चाय के सौकीन है तो यह सारी चीज़े हैं जिसके हम लोग इस्तमाल करके अपने घर की सुनदर्वा को भी बगयार रख सकते हैं तो मेरी चांकारी यडी तक थी हमने यहां पे हैल्थ के बारे में चांकारी लिए प्रड़क्ट के बारे में जानकारी लिए और लाश्ट में मैं बात करूंगे ए जो हर्बर ऑर्गयनिक जो खेती किसानी के जाए और एको हर्याली है यह चार प्रकार के चीज़ है जिसका इस्तमाल करके आप अपने खेतों को उन बीमारियों से बचा सकते हैं जो खेतों में बीमारिया लगती है और दूसरा चीज हम लोग यूरिया डियपी पोटास पास सारी बीमारिया लोगों को हो रही है आज बच्चा कभी सिग्रेट बीडिक तमबाखों गुड़ाखों नहीं करता लेकिन फिर भी बच्चे को कैंसर हो जाता है यह सुनों तो यह सिर्फ और सिर्फ जो खानी पीने की चीज़ें हैं जिसको उगाते हैं किसान जिसमें हम रस हो जाएगा और फिर से हैना कि इतना सब डालें कि उसको बशकता नहीं पड़ती है कोई भी ऐसा चीज उसको नेक्स काइम डालना नहीं पड़ता तो उनका पैसा सेविंग्स हुआ की नहीं हुआ तो यदि एक एकड़ में पचीस सो यहां पर सेविंग्स होती है तो आप इंटू कर लीजिए यदि आप हंड्रेट एकड़ के लिए भी किसी किसान को प्रवाइड करते हैं तो उस किसान तक इतना पैसा बचता है यसा नौ तो आजके डेट में इन सारी चीजों का इस्तमा जाना और यहां पर हमने जो चर्चा किये हैं सांती से बिना पलक जब आए आप एक तब हो करके इस चीज को सुर रहा है तो मैं सल्यूट करना चाहूंगे और और सभी यहां पर जो लीडर्स और सभी यहां पर जो टीम मेंबर्स और से लोग जो आए हुए उनके लिए मैं तहीं से सुग यहां तो सबके लिए समा में ताना